कलर्स टीवी के पॉपुलर सी udaariyaan में हमें कई सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स देखने को मिल रहे हैं। आगे के कुछ देखने को मिलेगा, चलिए जानते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं Bollywood Spy. वेल, जैसा कि एपिसोड में हम देख रहे हैं कि ekam के पिता अभी भी उस दर्द से, उस खौफ से उभर नहीं पाए हैं जब फतेह तेजो का दर्दनाक एक्सीडेंट हुआ था। वेल, सवाल ये है कि ये क्या एक्सीडेंट था या ये एक सोची समझी साजिश थी। वेल, अगर आपको याद हो उस एपिसोड का तो फतेह तेजो की गाड़ी का ब्रेक फेल हो गया था और ये बात खुशबीर को पता चल चुकी थी गाड़ी चलाते वक्त ही, और वहीं तब ये बात वो फतेह को कहते भी हैं और फतेह कहते हैं कि गाड़ी को किसी पेड़ से टकरा दीजिए जिससे कि गाड़ी रुक जाएगी, लेकिन सामने से ट्रक आ रही होती है जिसके चलते खुशबीर ने गाड़ी को टर्न लिया होता है, पर उसी वक्त एक गाड़ी और सामने से आ रही होती है जिसके चलते खुशबीर को सेकंड टर्न लेना पड़ता है, जिसके चलते पूरी तरह से वो गाड़ी पलट जाती है खुशबीर की और जहां सभी की मौत हो जाती है उसी वक्त। वेल, ये जो मौत हुई और ये जो हादसा हुआ उस गाड़ी के चलते ही हुआ। अब सवाल ये है कि ये गाड़ी किसकी थी? वेल, कयास तो यही लगाया जा रहा है कि ekam के पिता की गाड़ी थी। अब ऐसे में अगर वो ekam के पिता की गाड़ी थी तो वो गाड़ी उधर से लेकर क्यों आ रहे थे? क्या किसी ने ekam के पिता को धमकी दी थी जिसके चलते उन्हें यह एक्सीडेंट करना पड़ा, जहां पूरे खुशबीर खानदान को खत्म करना पड़ा? वेल, आखिर ऐसी क्या वजह रही होगी अगर ekam के पिता ने ये कदम उठाया होगा, और ऐसा कौन सा राज है जो ekam के पिता परेशान हो रहे हैं इतने और वो नहीं चाहते हैं कि ekam इस एक्सीडेंट का पता लगा पाए कि इसके पीछे आखिर कौन था, किसका हाथ था, क्या मकसद था। वेल, अब ऐसे में कई सारे सवाल उठ रहे हैं इस एक्सीडेंट के पीछे, क्योंकि हर किसी को यही लग रहा है कि ये एक्सीडेंट नहीं, ये एक सोची समझी साजिश थी जिसकी चाल में, जिसकी जाल में ekam के पिता भी फंसे थे। और ekam के पिता कैसे फंसे थे ये भी आने वाले दिनों में ही होगा। वेल, आप अपकमिंग ट्रैक के लिए कितने एक्साइटेड हैं आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। टेलीविज़न के लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।